गुरुजी, अगर हम अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं तो किसकी भूमिका अहम है? आस्था, ईश्वर, प्रयत्न या भाग्य?
Maybe all of them,
शायद इन सब की ज़रूरत हो, पर किस अनुपात में?
but in what proportion? So when you say fate,
जब आप भाग्य का नाम लेते हैं तो निश्चित रूप से ये आपके बस में नहीं है। जब आप किस्मत की बात करते हैं तो भी आप कुछ नहीं कर सकते। जब आप ईश्वर की बात करते हैं तो उसके बारे में भी आप कुछ नहीं कर सकते। बस आपके हाथों में प्रयत्न ही रह जाता है।
is effort,
तो अपना सौ प्रतिशत अपने प्रयत्न पर लगा दीजिए। जो होगा वो होगा, है ना?
isn't it? So don't leave
तो अपनी ऊर्जा व क्षमता के कुछ हिस्सों को भाग्य, ईश्वर, आस्था वगैरह के नाम न छोड़ें।
That's not your business.
अगर ऐसी कोई चीज़ है तो वो काम करेगी। आपके हाथ में बस प्रयत्न है, है ना?
Your business is only effort.
बस उसे ही करें।
Just do that. Effort.
आपका प्रयत्न प्रभावशाली होना चाहिए, यानी कि वो केंद्रित और नपा तुला होना चाहिए।
Calibrate it,
बस यूँ ही प्रयास करते रहना मूर्खता है, है ना?
isn't it?
सिर्फ़ मेहनत करने से आपको कुछ हासिल नहीं होने वाला। सही काम, सही समय, सही स्थान, ये सभी अहमियत रखते हैं, है ना? इन सभी के होने के लिए आपको बोध और समझदारी चाहिए।
You need perception and intelligence.
तो आपको बस अपने जीवन में इतना ही करना है। लगातार अपने बोध और बुद्धिमत्ता में निखार लाने के साधन तलाशते रहें। बाकी सब तो वैसे भी हो ही जाएगा।
This is one
यही एक चीज़ है जिसकी ओर मानवता ध्यान नहीं दे रही। वे कोई ना कोई क्षमता पाने की कोशिश कर रहे हैं। आप कोई खास क्षमता पाने की कोशिश न करें, बस अपने बोध और बुद्धिमत्ता को बढ़ाएँ।
intelligence.
फिर जीवन में जिससे भी सामना हो।
Right now, let us say
अभी मान लीजिए दुनिया में ये हमेशा होता रहता है,
everybody wants to become a doctor.
हर कोई डॉक्टर बनना चाहता है। आजकल नहीं, लेकिन 25 साल पहले ऐसा हुआ करता था। पढ़ाई मतलब सबसे पहले मेडिकल, अगर इसके लिए सीट ना मिले तो इसके बाद क्या?
Engineering.
सीट ना मिले तो क्या? अगली चीज, फिर अगली चीज।
So let's say,
मान लेते हैं कि आप डॉक्टर बन गए और मान लीजिए सारे लोगों ने योग कार्यक्रम ज्वाइन कर लिया और डॉक्टर के पास जाना ही छोड़ दिया। कम से कम आपका डॉक्टर के पास जाना कम हो गया है ना?
has it?
डॉक्टर के पास जाना कम हुआ या नहीं?
Sure.
निश्चित रूप से कम हुआ है।
So, go down, it will be more
तो धंधा नहीं चलेगा। ये पैसा कमाने के लिए एक अच्छा प्रोफेशन नहीं होगा, क्योंकि ऐसे बहुत कम डॉक्टर हैं जो वास्तव में डॉक्टर बनना चाहते हैं।
because very others are
बाकी लोग सिर्फ पैसा कमाने के लिए डॉक्टर बनते हैं, है ना?
isn't it? Isn't it so?
अधिकतर लोग डॉक्टर इसीलिए बन रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि किसी दूसरे की बीमारी उनके लिए मुनाफे का धंधा हो सकती है। मैं इस बात के दूसरे पहलुओं को नहीं छूना चाहता, लेकिन इससे मुझे परेशानी होती है।
There are a few doctors
कुछ लोग सही मायनों में डॉक्टर बनना चाहते हैं। वो मनुष्य के तंत्र को समझकर उस दिशा में सेवा करना चाहते हैं।
serve in that direction.
ये बहुत अच्छी बात है।
That's great. Suppose everybody became healthy.
मान लीजिए कि सभी स्वस्थ हो जाएं। आपको ये नहीं चाहिए, है ना? आप नहीं चाहेंगे कि ऐसा हो।
Yes, you don't want that. So do not try to put…
सफल होने की कोई तय रेसिपी नहीं होती।
Success is only
सफलता वही है जब आप अपनी प्रतिभा का पूरा उपयोग कर पाते हैं।
yourself to your full potential.
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप डॉक्टर बनते हैं या नेता या योगी या कुछ और, इससे फर्क नहीं पड़ता।
Become is not the thing. Success,
सफलता का अर्थ है कि आप जीवन को अपनी पूरी क्षमता के साथ जी रहे हैं, वही सफलता है।
that's what success means.
यदि ऐसा होना है तो आपको बोध के साथ एक सक्रिय बुद्धि की जरूरत होगी। मैं अपनी बुद्धि कैसे बढ़ाऊं, इस बारे में चिंता ना करें। इस समय अपने बोध में निखार लाना जरूरी है।
It's your perception.
अगर आप जीवन को जैसा वो है वैसा ही देख पाते हैं तो आपके पास इसे ठीक से चलाने योग्य बुद्धि होगी।
You have the
अगर आप जीवन को उसके असली रूप में नहीं देख सके तो आपकी बुद्धि आपके खिलाफ चलेगी।
If you're not able to see life the way it your intelligence will work against you.
इस ग्रह के अधिकतर अकलमंद लोग आमतौर पर दुनिया के सबसे ज्यादा दुखी लोगों में से रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि उनके पास सक्रिय बुद्धि तो है, लेकिन वो जीवन को ठीक से देख नहीं पाते।
So,
तो एक बात, एक अहम बात जिस पर लोगों ने काम नहीं किया, वो है अपने बोध में निखार लाना।
it's their perception.
वो अपने मन का विस्तार करने की कोशिश कर रहे हैं, ये इतना अहमियत नहीं रखता।
That will only
वो आपको केवल सामाजिक रूप से सफल बनाएगा, लेकिन सही मायनों में सफल नहीं। अगर आप सही मायनों में सफल होना चाहते हैं तो आपको हर चीज को उसी रूप में देखना होगा जैसी वो है, बिना किसी विकृति के। अगर आप हर चीज को उसके असली रूप में देखना सीख गए तो जीवन एक खेल बन जाएगा। आप इसे पूरे आनंद के साथ और अच्छे से खेल सकेंगे। अगर आप इसे अच्छी तरह खेल सके तो लोग आपको सफल जानेंगे। आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं सफल होना चाहता हूं। ये कभी ना सोचें कि मैं सफल होना चाहता हूं। बस इतना देखिए कि कैसे आप खुद को एक पूर्ण विकसित इंसान बना सकते हैं। एक दिन लोग कहेंगे, वो एक सफल आदमी है।
He's a great success.
You should not be aspiring
आप सफल होने की चिंता न करें, ये जीने का सही तरीका नहीं है।
You will
आप बस दुख और दर्द पैदा कर लेंगे खुद के लिए और बाकी सभी के लिए भी, क्योंकि आपके लिए सफलता का अर्थ है किसी और के सिर पर सवार होना, है ना?
Yes or no? Your idea of
आपके लिए सफलता यानी सब आपसे नीचे हों और आप सबसे ऊपर।
everybody should be below you, you must be on the top.
आपके लिए यही सफलता है। ये सफलता नहीं है, ये बीमारी है।
Sickness. So do not
सफलता के बारे में कभी न सोचें, बस ये देखें कि कैसे खुद को एक संपूर्ण इंसान बनाया जाए। फिर खुद ही ये प्रकट होगा। अगर इसने एक अच्छा रूप लिया तो आपके आसपास के लोग कहेंगे, ये व्यक्ति सही मायनों में सफल रहा। ये अच्छी बात होगी। लोग आपकी सफलता को पहचानें। आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं कैसे सफल हूँ। ये जीवन जीने का गलत तरीका है।
approach life.